नमस्कार बच्चों, Saint Xavier school Adipur e class में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम कक्षा छः में हिंदी व्याकरण के विषय में पाठ नंबर एक वर्ण परिचय अ का अभ्यास करेंगे। आप सभी कक्षा दो से पांचवी तक यह सारी चीज़ें सीखते ही आए हैं। आप सभी यह बातें जानते ही हैं। कक्षा छः में आपको यह पाठ पुनरावर्तन के तौर पर दिया है, तो आज हम इसका पुनरावर्तन कर लेते हैं। आइए पाठ एक का अभ्यास शुरू करते हैं। पाठ एक, वर्ण परिचय अ। हम सभी जानते ही हैं कि हिंदी भाषा जिस लिपि में लिखी जाती है उसे हम देवनागरी लिपि कहते हैं। तो यहाँ पर दिया गया है कि नागरी लिपि यानी कि हिंदी भाषा जिस विषय में लिखी जाती है उसे हम देवनागरी या नागरी लिपि कहते हैं। उसके बाद हम यहाँ देख सकते हैं वर्णमाला। वर्ण को अक्षर भी कहते हैं। जैसे जो भी अक्षर हैं उसे हम वर्ण कह सकते हैं। और जो अक्षरों का समूह होता है, बहुत सारे अक्षर जब मिलते हैं, इकट्ठे होते हैं, जो समूह होता है उनका, उन्हें कहते हैं वर्णमाला। और हमारी जो देवनागरी लिपि है या फिर नागरी वर्णमाला है, उसके अंदर दो प्रकार के भाग हैं। एक है स्वर, दूसरा है व्यंजन। तो यह था वर्णमाला। वर्ण को अक्षर भी कहते हैं, वर्णों या अक्षरों के समूह को वर्णमाला कहते हैं। नागरी वर्णमाला के दो भाग हैं, स्वर और व्यंजन। उसके बाद है हमारा तीसरा नंबर जो है स्वर। स्वर आप सभी जानते हैं कि स्वर किसे कहते हैं और स्वर कौन-कौन से हैं, कितने हैं। हम सब जैसे जानते हैं कि स्वर का उच्चारण स्वतंत्र रूप से होता है। इस स्वर का उच्चारण यानी उसको बोलते समय किसी और अक्षर का उसके साथ जोड़ नहीं है, यानी वह स्वतंत्र रूप से बोला जाता है। कोई भी आप स्वर का अक्षर बोलकर देखिए, उदाहरण के रूप में हम बोल सकते हैं स्वर का कोई भी अक्षर कि ए। ए में आप पीछे ध्यान से सुनिए तो भी आपको पीछे ए ही सुनाई देता है। ए के पीछे कोई भी दूसरा ध्वनि या अक्षर सुनाई नहीं देता। तो स्वर जो है वो खुद स्वतंत्र है, उसको बोलने के लिए किसी और अक्षर की या ध्वनि की जरूरत नहीं पड़ती।
स्वर जिन वर्णों का उच्चारण स्वतंत्र रूप से किया जा सकता है, उन्हें हम स्वर कहते हैं। जैसे कि अ, ई, उ, री आदि। हमारे हिंदी वर्णमाला में आप सभी जानते हैं कि तेरह स्वर हैं। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए ए, ओ, औ, अंग, अह। तो यह थे हमारे तेरह स्वर जो आप सभी जानते हैं और आपको आते भी हैं। तो आगे हम बढ़ते हैं। चौथा नंबर है हमारा व्यंजन। व्यंजन आप सभी को पता है, जैसे स्वर हम सीख कर आए हैं, वैसे हम व्यंजन भी सीख कर आए हैं। जैसे हमने स्वर में देखा कि स्वर स्वतंत्र रूप से बोले जाते हैं और जो व्यंजन है वह हम स्वतंत्र रूप से नहीं बोल सकते। व्यंजन को बोलने के लिए उसमें स्वर का मिलाप होना जरूरी है। स्वर की मदद के बिना हम व्यंजन नहीं बोल सकते हैं। जिन वर्णों का उच्चारण स्वर वर्णों की सहायता के बिना नहीं हो सकता, उन्हें व्यंजन कहते हैं। जैसे कि क। अभी हम क ध्यान से सुने तो क में पीछे अ सुनाई देता है। आप बोलकर खुद ही प्रयास करें, क बोलने का प्रयास करें और उसको अनुभव करें कि पीछे हमें क के पीछे अ सुनाई देता है। क तो पीछे अ सुनाई दिया, तो क जो व्यंजन है वह स्वर के मिलाप से बनता है। यानी कि क को अगर हम अलग करें तो क जोड़ अ यानी कि क बनता है। वैसे ही बाकी के भी जो व्यंजन है उसके बोलने पर भी हम स्वर का अनुभव करते हैं, साथ में स्वर तो बोलना ही होता है। तो जो व्यंजन होते हैं वो हम बिना स्वर की सहायता के नहीं बोल सकते। तो हमारी नागरी वर्णमाला में व्यंजन है जो आप सभी जानते हैं, फिर भी हम एक बार उसे देख लेते हैं। क ख ग घ अंग, च छ ज झ ञ, ट ठ ड ढ ण, त थ द ध न, प फ ब भ म, य र ल व, श श स ह। अभी यहाँ पर इतने ही व्यंजन दिए हैं, आप सब देख सकते हैं। पर इसके आगे भी व्यंजन तो आते ही हैं, पर वो यहाँ पर क्यों नहीं दिए हैं वो मैं अभी आपको समझाती हूँ।
आगे आप यहाँ पर देख सकते हैं संयुक्त व्यंजन। संयुक्त व्यंजन यानी कि अपने स, ह के बाद के आगे के जो व्यंजन हैं, यानी कि क्ष, त्र, ज्ञ और श्र। तो यह अक्षर हमने व्यंजन में नहीं लिखे थे। अभी हमने देखा कि वह, यह अक्षर व्यंजन में नहीं लिखे हुए थे। क्यों? क्योंकि यह संयुक्त अक्षर है, संयुक्त व्यंजन है। इसे बोलने के समय हमें दूसरे अक्षरों को साथ में ही बोलना पड़ता है। ये जुड़े हुए हैं, इसलिए हम इसे संयुक्त व्यंजन कहते हैं। जैसे कि क्ष है तो क्ष में हम क्या मिलाते हैं? क्ष को हम अलग करें तो क जोड़ श, यानी कि क्ष बनता है। अभी ज्ञ देखते हैं हम तो ज्ञ में ज जोड़ न्य, यानी कि हमें ज्ञ ज्ञ मिलता है। और त्र त्र जब हम देखते हैं तो त जोड़ र, यानी हमें त्र मिलता है। उसके बाद है श्र, यानी कि श जोड़ र, यानी हमें श्र मिलता है। तो यह संयुक्त व्यंजन है। दो व्यंजनों को मिलाकर यह अक्षर बनते हैं, इसलिए इसे संयुक्त व्यंजन कहते हैं। संयुक्त व्यंजन क्ष, ज्ञ, त्र, श्र। फिर से देख लें, संयुक्त व्यंजन क्ष, ज्ञ, त्र, श्र को स्वतंत्र व्यंजन नहीं माना जाता। क्ष, ज्ञ, त्र, श्र दो अलग अलग व्यंजन मिलकर बनते हैं, इन्हें संयुक्त व्यंजन कहते हैं। आगे हम देखते हैं हिंदी भाषा में नुक्ता यानी कि बिंदी वाले ड और ढ वर्णों का भी प्रयोग होता है। यह वर्ण ड और ढ व्यंजनों के नीचे नुक्ता यानी कि बिंदी लगाने से बनते हैं। हम हिंदी भाषा में बहुत सारे ऐसे शब्द देखते हैं जिनके किसी अक्षर के नीचे नीचे बिंदी लगाई जाती है, ऊपर नहीं परंतु नीचे बिंदी लगाई जाती है। तो जो अक्षर के नीचे जो बिंदी लगाई जाती है उसे हिंदी में नुक्ता कहते हैं। क्या कहते हैं? नुक्ता। वह जो बिंदी लगाई जाती है उसे हम नुक्ता कहते हैं। तो ड, ड के नीचे जब नुक्ता लगता है तब उसका उच्चारण ड, ड नहीं बोलते हैं। जैसे बोलते हैं लड़का, तो लड़का लड़का ऐसा नहीं बोलते हैं, उसके नीचे नुक्ता आ गया तो हम उसका उच्चारण करते हैं लड़का। इसी तरह ढ में भी उसका उच्चारण बदल जाता है। ढ और ढ के नीचे नुक्ता लगता है तब उसका उच्चारण भी बदल जाता है। ऐसे बहुत सारे शब्द हमारी हिंदी भाषा में आते हैं जिसके नीचे हम नुक्ता लगता लगाते हैं। सही है, आपको पता ही है। तो जो नीचे अक्षर के नीचे जो बिंदी लगती है उसे हम नुक्ता कहते हैं। उसके बाद हम आते हैं आगे के नंबर पर। हिंदी भाषा में गुजराती के ड़ वर्ण का प्रयोग नहीं होता है। આપણે બધા જાણીએ છીએ એવી રીતના જ ગુજરાતીના વ્યંજનની અંદર આપણે અળ બોલીએ છીએ, એનો ઉપયોગ આપણે હિન્દીમાં કરતા નથી। हिंदी भाषा में हम गुजराती के यह व्यंजन अड़ उसका प्रयोग नहीं करते हैं, उसकी जगह ल का प्रयोग किया जाता है। यानी कि गुजराती में जहां अड़ लगता है वहां पर हिंदी में ल लगता है। जैसे हम गुजराती में बोलते हैं નળ, નળ ચાલુ છે, बराबर। उसकी जगह पर हिंदी में क्या बोलेंगे? नल चालू है। फिर ऐसे ही शब्द दिए गए हैं माड़ा, यानी हिंदी में उसको बोलते हैं माला। तो हमने व्यक्ति को माला पहनाई, गुजराती में बोलते हैं અમે વ્યક્તિને માળા પહેરાવી। तो માળાની જગ્યાએ माला, मतलब कि माला जो बोलते हैं गुजराती में उसकी जगह पर हमको क्या बोलना है? माला। तो उसी प्रकार कड़ा तो उसका हुआ कला, बड़ उसका हुआ बल और नड़ उसका हुआ नल। तो ड़ की जगह पर हमें हिंदी में ल का प्रयोग करना है। उसके अलावा हम सभी जानते हैं जैसे अक्षर के नीचे जो लगती है बिंदी उसे हम नुक्ता कहते हैं, वैसे ही अक्षर के ऊपर जो बिंदी लगती है उसे हम सब जानते हैं क्या कहते हैं? सही है, उसे हम अनुस्वार कहते हैं। ठीक है। उसके बाद अक्षर के जो बाजू में बिंदी लगती है, दो बिंदी, अक्षर के बाजू में जो दो बिंदी लगती है उसे हम क्या कहते हैं? सोचिए, आप सभी को पता है। सही है, उसे हम विसर्ग कहते हैं। सही है, उसे हम क्या कहते हैं? विसर्ग कहते हैं। और अक्षर के ऊपर जो चंद्र बिंदु की मात्रा लगती है उसे हम चंद्र बिंदु की मात्रा कहते हैं। सही है। तो आज हमने देखा पाठ एक में जो था हमारा वर्ण परिचय अ, जो सभी आप पहले सीख कर ही आए हैं और हमने आज वापस उसका पुनरावर्तन भी कर लिया। अब हम आगे उसका स्वाध्याय देखेंगे।